अगर आपकी अनसिक्योर्ड लोन में ई सी एस बाउंस हो रहा है तो जिस बैंक अकाउंट से आपने ई सी एस लिंक करवाया है, इसके अलावा क्या किसी और भी बैंक अकाउंट से आपके पैसे काटे जा सकते हैं या नहीं काटे जा सकते हैं, जानेंगे आज की वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं फिर से एक बार मैं आप सबका आपके अपने चैनल Simplicity and Finance में। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं अनसिक्योर्ड लोन की। वो अनसिक्योर्ड लोन जहां आपने ई सी एस ऑन करवा रखा है, यानी कि पर्सनल लोन। पर्सनल लोन में अगर आपकी एक दो चार पाँच दस अगर ई एम आई बाउंस हो रही है तो क्या बैंक को यह अधिकार है कि अगर आपके उस अकाउंट में पैसे नहीं हैं जो आपने ई सी एस के लिए ऑन करवा रखा है, तो क्या बैंक अपने किसी भी अधिकार के तहत या किसी भी तरीके से क्या आपके किसी दूसरे बैंक अकाउंट से पैसे उसके लिए काट सकता है, निकाल सकता है? अब आप कहोगे हाँ या ना, मुझे नहीं पता, लेकिन एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा। मैंने मेरे बहुत सारे वीडियोस में कह रखा है कि भाई अगर अनसिक्योर्ड लोन है तो चिंता की कोई बात नहीं है। वो मैंने पहले भी कहा था, वो मैं अब भी कहता हूँ, चिंता की बात है ही नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए। क्योंकि सबसे पहले चिंतन होता है, that's the primary stage. चिंतन जब गहरा जाता है ना तो चिंता बन जाती है, और जब चिंता बहुत ज़्यादा गहरा जाती है तो चिंता में तब्दील हो जाती है। इसलिए चिंतन यानी कि विचार भी आप नहीं करें ताकि आप उस मुकाम तक नहीं पहुंचे जहां आपको नहीं पहुंचना चाहिए। चलिए, तो मैंने कई बार यह कहा कि अगर अनसिक्योर्ड लोन है तो आपको चिंता की कोई बात नहीं है, और मैं फिर से एक बार दोहरा दूं, आपको बता दूं, बैंक को अगर आपने ऑथोराइज नहीं कर सका किया है तो बैंक आपके दूसरे किसी अकाउंट से पैसे नहीं निकाल सकता। बैंक को अगर आपने ऑथोराइज नहीं किया है तो बैंक आपके किसी दूसरे बैंक अकाउंट से पैसे नहीं निकाल सकता है फॉर ई सी एस बाउंस। और वैसे भी आप एक ही बैंक अकाउंट लिंक कर पाएंगे। अगर आपने बैंक ऑथोराइज नहीं कर किया है कि वो आपके किसी और बैंक अकाउंट से पैसे निकाले आपके ई सी एस बाउंस के लिए, तो उसका कोई राइट नहीं बनता कि वो ऐसा करे। वो कर भी नहीं पाएगा। अगर वो करता है या कर पाता है तो वो गलत है। लेकिन कुछ ऐसी परिस्थितियां हैं जहां ऐसा पॉसिबल है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि आज मैं आपको एक लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं। मेरे एक व्यूअर है, हमारे चैनल के हैं, बहुत पुराने हैं, लगभग तेरह लाख रुपए लगभग तेरह लाख रुपए का उन्होंने किसी बैंक से लोन लिया था, जहां से उनका ई सी एस कटता था।
उस अकाउंट में उनके पास पैसे थे नहीं, उन्होंने एक दूसरा बैंक अकाउंट एक सरकारी बैंक में खुलवाया था। और एक दिन अचानक उनके मोबाइल पर मैसेज आता है कि आपका अकाउंट माइनस थर्टीन लैक्स कर दिया गया है। And he was shocked. उन्होंने मुझे फोन किया, मैंने उनसे यही कहा बैंक ऐसा कर नहीं सकता और नहीं दूसरा बैंक ऐसा करेगा। ऐसा नहीं है कि बैंक ए ने बैंक बी से कहा कि भाई उसके पैसे वो नहीं दे रहा मैं पाता हूं, तो तुम एक काम करो, तुम उसके पैसे अपने अकाउंट से निकाल कर मुझे दे दो। ये बैंक भी नहीं करेगा और ये बैंक कह भी नहीं सकता, और कहे तो भी वो करेगा नहीं। तो ऐसा कैसे हो गया? हो नहीं सकता। और अगर ऐसा हुआ है तो निश्चित तौर पर कोई कोर्ट का ऑर्डर है या फिर किसी arbitrator ने एक Interim order लेकर यह करवाया है। मैंने कहा कि आप एक काम कीजिए, अपने बैंक में जाइए और एग्जैक्टली आप ये पूछिए कि बात क्या है और ये कैसे हुआ। और फिर उन्होंने बताया कि एक इंटरिम ऑर्डर के तहत आपके बैंक अकाउंट को माइनस किया गया है। Arbitrator ने प्रोसीडिंग से पहले एक इंटरिम ऑर्डर पास करवाकर उस बैंक अकाउंट को माइनस तेरह लाख रुपया करवा दिया। देख लीजिए, आपको अगर स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है तो यह एक पर्सनल लोन था, अनसिक्योर्ड लोन था। एक बैंक अकाउंट से पैसे निकलने होते हैं, लेकिन उसमें पैसे न होने से एक arbitrator Interim order पास करवा के दूसरे बैंक अकाउंट को माइनस तेरह लाख करवा देता है। और इसका मतलब यह है कि अगर उसमें तेरह लाख रुपए होते तो ये तो गए। और ये जो इंटरिम ऑर्डर की जो पूरी कॉपी है, इसमें यह भी लिखा हुआ है कि अभी आप किसी भी चीज को सेल नहीं कर सकते, ट्रांसफर नहीं कर सकते प्रॉपर्टी को इस ऑर्डर के बाद, क्योंकि they are trying to recover money, they are trying to recover money. दोस्तों, ये बात सच है कि arbitrator जो है कि पर्सनल लोन में आपका कोई भी दूसरा अकाउंट उसे डेबिट नहीं किया जा सकता, लेकिन हर चीज का एक एक्सेप्शन भी होता है, एक अपवाद भी होता है। लिमिटेशन एक्ट की आपने नाम सुना होगा, तीन साल के बाद केस नहीं हो सकता। हर चीज का एक एक्सेप्शन होता है। तो पर्सनल लोन में आपको वो सेटल करेंगे, एवरीथिंग is okay. अपवाद हो सकते हैं, कुछ परिस्थितियां हो सकती हैं।
हर चीज़ का एक अपवाद है ज़िंदगी में, हमारी बहुत बड़ी डेमोक्रेसी है, तो कुछ अपवाद है इसमें। हाँ, अभी भी उनको तेरह लाख रुपए नहीं मिले, वो बात एक अलग है, बट उन्होंने कोशिश की है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ऐसा भी होता है, और ख़ास तौर पे ऐसी नीच हरकतें वो बैंक करते हैं जो डूबने के कगार पर है कि अब डूबे कि तब डूबे। They can not bear the loss, वो अपने लॉस को बेयर नहीं कर सकते, इसलिए वो खुरापाती हरकतें करते हैं। समझ रहे हैं ना आप? तो कुछ बैंक है जो डूबने ही वाले हैं लगभग लगभग, आप भी खबरों में पढ़ते हैं, उन्हीं में से एक ये बैंक है। I don't want to name the bank, bank का मैं नाम नहीं लेना चाहता, बट ये हकीकत है। तो जिन लोगों को ऐसा लगता था कि भाई हमारा तो पर्सनल लोन है, अनसिक्योर्ड लोन है, हम नहीं देंगे तो क्या होगा, अगर आप नहीं देंगे तो क्या होगा, सेटलमेंट होगा, नो डाउट सेटलमेंट होगा, निन्यानवे परसेंट सेटलमेंट होगा, निन्यानवे पॉइंट नौ नौ परसेंट सेटलमेंट होगा। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ अपवाद के तहत कुछ Interim order पास कर दिया जाता है और ऐसी परिस्थितियां बन जाती है। इसका समाधान क्या है, इसके विषय में मैं किसी और दिन वीडियो बनाऊंगा, लेकिन अभी के लिए मैं आपको बता दूं कि अगर आपका लोन छोटा मोटा है और अगर आपके पास प्रॉपर्टी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तब तो चिंता करने की बात ही खत्म, कोई क्या ले लेगा। लेकिन अगर ऐसा कुछ है, थोड़े सतर्क रहिए, सतर्क रहना है, डरना नहीं है, टेंशन नहीं लेनी है। और जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, मैं उनको बता दूं किस तरह के वीडियोज मैं बनाता रहता हूं। मैं आपको इंस्पायर करता हूं to lead a debt free life and build wealth. तो अगर आपका कोई कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में डालिए। अगर मुझे आपका कमेंट पसंद आया तो मैं उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर आप ऑलरेडी एक सब्सक्राइबर हैं तो कमेंट कीजिए। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो मैं बता दूं कि मैं इस तरह के वीडियोस बनाता रहता हूं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन पर क्लिक कर दीजिए ताकि जब कभी भी कोई नया वीडियो मैं पोस्ट करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और मैं ये बताना चाहता हूं कि मैंने एक ऑफिशियल व्हाट्सएप चैनल भी बनाया हुआ है, जिससे कि कोई भी इन बिटवीन की अपडेट्स हैं, टिप्स हैं, ये सारी चीज़ें स्पैम फ्री मैं आपको भेजता रहूँ। तो रोज़ नहीं भेजता, कभी कभी इन बिटवीन। और अगर कुछ भी नया अपडेट होगा तो मैं उसके थ्रू आपको दे दूंगा, क्योंकि वीडियोस में सारी बातें नहीं बता सकता। कई बार छोटी मोटी बातें होती है, उसके लिए मैं लंबे वीडियोस तो बना नहीं सकता। तो अगर आपको मेरे उस व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन करना है, सब्सक्राइब करना है, then it's free. और नीचे मैंने उसका लिंक दे दिया है। इसके अलावा जो लोग मुझसे ऑन कॉल कंसल्टेशन चाहते हैं उनके लिए मैंने नीचे व्हाट्सअप नंबर भी दे दिया है। आपको व्हाट्सअप पर एक मैसेज करना, हाई, ऑटोमेटिक स्टेप्स आएंगे आपके पास, that will be an automatic message जिसमें स्टेप्स होंगे, you need to follow the steps to get connected to me and will speak on call. ठीक है, हम लोग फोन पर बात करेंगे अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो। अदरवाइज मेरे वीडियोज ही काफ़ी हैं।
उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। इसके अलावा अगर कुछ और हो तो बिल्कुल आप कमेंट सेक्शन में बताइए। मिलता हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई अपने दोस्त को आज्ञा दीजिए। Bye bye.